हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपको एक सोलर प्लांट पर लेके आया हूँ। मैं आपको ये प्लांट दिखाने जा रहा हूँ और इसके बारे में कुछ जानकारी भी आपको प्रोवाइड कराऊंगा। तो आप मेरे साथ चलिए और इस प्लांट को देखिए कि कैसे लगा हुआ है, सही है गलत है, ये इसके बारे में जानकारी आपको दूंगा मैं। आपको दिख ही रहा होगा ये प्लांट लगा हुआ है। देख रहे होंगे पेड़ पीछे की तरफ है और ये देख रहे होंगे ये यहाँ पे इन्वर्टर लगा हुआ है, ए सी डी बी बॉक्स है। इसकी हाइट जो है उसको भी देख लीजिए और प्लेट की भी देख लीजिए, पर इसकी साइड नहीं आएगी। अब आपको दिखाने जाता हूँ, ये आप देख सकते हैं ये इस साइड पे L A लगा हुआ है। ये L A पाँच मीटर का है और ये जस्ट मॉड्यूल्स के सामने लगा हुआ, प्लेटों के सामने। लेकिन अभी तो ये छाया नहीं दे रहा है क्योंकि इस टाइम पे अप्रैल का टाइम चल रहा है और सर के ऊपर सूरज होता है, तो ये काम इस टाइम पे छाया नहीं देगा। लेकिन जो भी जो भी जुलाई के बाद महीने होते हैं, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, ये चार पाँच महीने में इस L A की साइड इन मॉड्यूल्स पर आती है, जिससे कि इन मॉड्यूल्स की जनरेशन कम हो जाती है। अगर एक स्ट्रिंग के ऊपर भी इसका प्रभाव पड़ेगा तो ये जितने भी स्ट्रिंग इससे कनेक्ट होंगी, जितने भी मॉड्यूल कनेक्ट होंगे, इससे सबकी जनरेशन कम हो जाएगी। तो आप देख ही रहे होंगे, कभी भी दोस्तों L A को आप मॉड्यूल के सामने ना लगाएं, हमेशा L A मॉड्यूल्स के पीछे ही लगाया जाता है। इन लोगों ने ये गलती कर रखी है इस side per कि जो L A को जो जगह दी गई है वो मॉड्यूल के सामने दी गई है। आप देख रहे होंगे बाकी कोई प्लांट में कोई दिक्कत नहीं है, हर जगह पे मॉड्यूल से पीछे ही पेड़ है, आप देख रहे होंगे। पर दोस्तों ये L A गलत लगा हुआ है, ये ये L A इन मॉड्यूल्स के ऊपर अपनी सेट प्रोवाइड करता है। जब भी आप L A लगाएं तो L A मॉड्यूल्स के पीछे लगाएं, मॉड्यूल्स के आगे L A को ना लगाएं। आप देख रहे होंगे इस L A की हाइट पाँच मीटर है और L A से इन मॉड्यूल्स का डिस्टेंस साढ़े तीन मीटर है। तो मैं वही बताना चाह रहा हूँ कि आप L A को इन जगहों पे ना लगाएं। इनसे क्या होता है, आपके प्लांट में दिक्कत आएगी, जनरेशन कम होगी, जनरेशन लॉस होगी और पूरी स्ट्रिंग जो भी कनेक्ट है जिस पर साइड आएगी वो अच्छी तरह से काम नहीं करेगी दोस्तों। बाकी आप देख ही रहे हैं कि 80 किलो वाट का इन्वर्टर लगा हुआ है, इसके बगल ए सी डी बॉक्स है, एम आर पोर्टल है। आप देख रहे होंगे ये केबल ट्रे के अंदर से इनकी डीसी केबल्स जा रही हैं। बाकी प्लांट में कोई दिक्कत नहीं है, ओके कंडीशन में रनिंग कर रहा है प्लांट।